आज काल बालको थीला याने मोटा ओसुथी बद्धानी जी फैवरीट जो एक आइटम होई तो ए मोमोस छे तो मोमोस निया आपने घरेज बनाविए तो सवती पेलला आपने मोमोस बनावा माटे लोट बांदी लेए तो में एक कब मेंदोली देलो छे मेंदानी अंदर मिठू अने तेल नाखी अने मोन देवानू छे अने लोट नी अंदर बराबरी त्या मिक्स करी लेवानू छे तेल नाखी अने बराबर मिक्स करवू खोबस जरूरी छे त्यार बादज आपने पाणी एड करवानू छे तो हवे आपने तीमे धीमे पाणी एड करता जै याने लोट बांधी लेवानुचे एक साथे पाणी एड नथी करवानू में दो छे जो एक साथे तमे पाणी एड काई देशो तो एक दम धिलो थाई जासे एटला माटे पाणी धिमेधी में एड करता जैने जो लोट बांधी शो आपणे तो आपणो लोट तैयार थाए गए हो छे तो आरीते आपणे लोटने बराबरी ते मसरी लेवानों छे और एमनी अंदर फरी थी हो एक चमची तेल उपर थी एड करी देश अने लोटने आपणे 10-15 मिनिट माटे रेष्ट करवा माटे मुखी देवानों छे चारे पन आपणे कोई वस्तु बनाविये छी अने लोट बांधी त्यारे लोटने 10-15 मिनिट माटे रेष्ट करवा मुखी देए तो ए ना थी कोई पन वस्तू छे, ए सरस बने छे, हवे आपड़े स्टाफिंग बनावी लईए, तो ए माटे में बेचमची तेल लिधेलू छे, एम नी अंदर आधू, मर्चा और लसन एड करी देशु, तो आपड़े पेस्ट एड नथी करवानी, आरिते आपड़े एकदम जीना कट करवाना छे, ए बराबर सत्राई जाई त्यार बाद आपड़े वेजिटेबल एड करवाना छे, तो मैं अहियां काजर, कैपसीकम, ओनियन, लिधेला छे, औने कैबीज पन में लिधेली छे, तो मैं कोई एक कलर नूँ पन कैपसीकम लई शको चू, मैं अहियां त त्यार बाद आमनी अंदर मिठो एड करी देशू, स्वाध अनूँ शार, और अड़ी चमची मरी पाउडर, एक चमची आपड़े विनेगार एड करीशू, और अड़ी चमची जेटलो आपड़े सेजवान चटनी एड करी देशू, और बराबरी त्या मिक्स करी अनि एकदम हाई फ्लेम पर आपड़े लगभग एक मिनिट माटे हवे कुक करीशू, तो आपड़े स्टाफिंग तैयार थाई गयोँछे, येस बंद करी देशू, तो आपड़े लोट छे, एपड़े एकदम सरसर तेरेस थाई गयोँछे, तो हवे एमनी अंदर थी पतलीज राखवानी छे, एकदम ज़ाड़ी नथी राखवानी, जो पूरी वधार है ज़ाड़ी हसे, तो आपड़े जे मोमोस बनावी शू, एक काचा लाग से, एड़ला माटे आपड़े आसाईज नी पूरी बनावी लेशो, तो तमें जो ये शको छो के एकदम पतलीज बनावी शू, तो हवे मोमोसानू स्टॉफिंग पन तैयार छे, और पूरी पन तैयार छे, तो स्टॉफिंग भरी देए आपणे पूरी नी अंदर, तो आरिते आपने ठोडु स्टॉफिंग अज लेवानु छे, और त्यार बाद बद्धाज खुणा आने भेगा करी और आपड़े एक सरस्रीते कवर करी देवानू छे नॉर्मली आपड़े चारे कचोरी बनावी अने स्टॉफिंग एड करी अने चारे गुणा बेगा करी देए छे एज रीते करवाना छे आपड़े बद्दाज मोमोस भरी लेवाना छे चारे पन कोई मेहमान आवता होई अने अमेरे मोमोस भनावा होई तो आपड़े आरी ते सवतिय पलला श्टॉफिंग भरी अने तैयार राखी शक्ये छिए अने लाश्मा पण आपड़े आपड़े अने स्टीम करी देश शक् आरी ते पन आपड़ी शेप आपी अने बराबर रीते मोमोस नूँँ श्टफिंग बनावी शक्किये छे तो हवे आपड़ा मोमोस एकदम तईया थाईया छे तो सवथी पहला इने स्टीम करवा माटे में एक डीश मुखी छे अने डीश नी उपड़ आपड़े त्यल पंड लगावानू छे ने त्यार बाद मोमोस मुखी शू हाई फ्लेम पर 15 मिनिट माटे स्टीम करवाना छे तो अपड़ा मोमोस स्टीम थाई गया छे तो हवे आमने सर्विंग प्लेट नी अंदर लई लेसो तो आरेसी पितम ने केवी लागी कमेंड करी ने जरूर बताओ छे